हेलो गाईज तो कैसे हैं आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इन वाले ट्रिक्स का यूज़ करके अपनी रेंग को भी काफी इजली पूट रह सकते हैं तो वीडियो का एंट तो अब जरूर देखना और अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब सब्सक्राइब करना है तो कैसे हमारी पहले वाले ट्रिक काफी आदा मेजिंग होने वाली है और यस वाले ट्रिक का यूज़ करके आप अपनी रेंग के काफी असानी से पुछ कर सकते हैं तो अब आप हो यहां पर कहनना क्या है आपको फैक्टरी राड़ी लोकेशन पर आ सब्सक्राइब करना है तो आप अपनी जॉश्टिक को यहां आगे की तरफ रखना और अपने जंप वाले बटन पर प्रेस करते रहना तो जैसे मैं आप पर चड़ लाएं उस टावर के अपर आप बिल्कुल वैसी यहां पर चड़ जाना जैसे आप यह उपर की साइड आ जोगे तो आप यहां अपने स्कोप को खोल लेना और स्कोप को खोलने के बाद आप यह जम करना उपर की तरफ तो आप यह उपर की तरफ अराम से आ जाओगे तो यहाँ पर आने के बाद आपको अपने स्कोप को दुबार से खोल लेना है और स्कोप को खोलने के बाद आपको आगे की तरफ जोइस्टिक को करते जाना है तो आप में धीरे धीरे करके आगे की तरफ आते जाना तो आप हैं Advertisement Board के पीछे छुप जाओगे तो गैस आच चुगे हम Advertisement Board के पीछे और गैस यह S.U. लोकेशन हैं यहाँ पर आपके आराम से केम्पिंग करके अपनी रैंक को काफी इजली पुछ कर सकते हो और साथ ही साथ आप यहाँ से एनिमीज को भी अपने काफी असानी से किल कर सकते हो और गैस ऐसे टावर आपको रास्ते में काफी सारे देखने को भी मिल लाते हैं तो इस वाले ट्रिक का यूज़ करके आप यहाँ टावर के पर अराम से चड़ सकते हो और अराम से आग केंपिंग करके अपनी रेंग को यह काफी इसली पूट्स कर सकते हो तो गाईस आपके ओले लोकेशन है कैसी लगी अगर आपके ओले लोकेशन है पसंदाए तो कमेंड करके अब ज़रूर बताना चलते हैं अब हम अपनी नेक्स ट्रिक की और तो गाईस हमारी वाले ट्रिक भी काफी है था इंटरेस्टिंग होने वाली है तो जैसे कि आपको पता होगा आप हैं मैट किट और इमोट के साथ में यूज़ नहीं कर सकते हैं लेकिन आप यह वाले चीज़ मश्रूम या फिर किसी और चीज़ के साथ कर सकते हो तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि आप ये मश्रूम को यूज़ करते हो हो आते हैं सो प để चीज को अपी यूज कर रहा हूं और यहां पर मेरा चारेक्टर पीदे मौट को पूरी तरिके से यहां पर you तो अब आपको मेरे को हैं बिल्कुल ध्यान से फॉलो करना है तो जैसे कि आपको पता होगा शोचल जोन के अंदर काफी सारी घास है और जैसे आप और मैं आपको एक बार ढंक से दिखाज रहाएं तो मैं कई भी बेख से फाल ना तो आप पर जायश्यों हिसे आप इप जैसे का आप मिलेडियो हों और इयां पर एग्यावारे उन और स्पर्णडगद कर सकते हो और जैसे के आह सुझार बहए देख को मैं घास की नीची सेला गया हूं और घास उपर हवा में ओड़ती वे दिख रही है और गाइस अगर आप यहां से आगे पीछे जाओगे तो यहां लिख यहां काम नहीं करेगा बस यहां लोग लिख इसी दिखापर है तो आपके अलग लिख यहां कैसे लगा अगर आपके अलग लिख यहां पसेंद आया तो आप कमेंट करके यहां ज़रूर बताना तो चलते हैं अब हम अपनी नेक्ट ट्रिक की और हमारी यह आले ट्रिक काफी अधा अमेजिंग होना वाली है और इस आले ट्रिक का यूसर के आप अपने सारे बंदों को यहां पर सर्प् करेकर को पर्चेस कर लेना है तो अब आपको अपने फ्रेंड को सामने की तरफ दरवाजिक पास बुला लेना है और आपको भी वहां पर जाके बैठ जाना है तो अब आपको यहां पर कुछ इस जगा पर आके बैठ जाना है और अब आपको अपने फ्रेंड को यहां पर ब so guy's henander की तरफ आने के बाद आपको अंदर की तरफ यहां चले जाना है और भागते हैं अपने सर बोट को खोल लेना है तो जैसे आप मैं सर बोट को खोल लोगए तो आप मैं combat zone के अंदर आ जोगए सो गाइस अब आपको यह सामने की तरफ चले जाना है और अपने फ्रेंड को भी महाँ पर बुला लेना है सो गाइस इस वाले ट्रिक का यूज़ करके आप में कॉमट जोन के अंदर काफी असानी से आता सकते हो लेकिन आप में किसी बंदों को नहीं देख सकते हैं और जैसे कि आप नहीं देख सकते हैं मेरा फ्रेंड है मेरे को नहीं देख सकता लेकिन यहां जो भी कुछ करूँ आप मेरा फ्रेंड को यहां सब कुछ वो लिखेगा तो यहां पर हमएं फायर करेकर लगा के दिखाता हूं तो जैसी मैं यहाँ पर firecracker लगाँगा मेरा firecracker यहाँ पर मेरे friend को दिखता है और जितने में firecracker को यहाँ पर यूज करूँगा वो firecracker मेरे friend को यहाँ पर दिखेंगे जैसे कि यहाँ बंद भी यहाँ पर surprise हो चुगा है कि firecracker यहाँ पर कैसे आ गए और इस वाले ट्रिक का यूज़ करके आप comment zone के अंदर कुछ भी चीज ला सकते हैं और दूसरे बंदों को यहाँ पर surprise कर सकते हैं तो guys जिसने बे ट्रिक्स मैं आपको इस वीडियो में बताएं उस साइट ट्रिक्स आपको कैसी लगी अगर आपको साइट ट्रिक्स आप पसंद आई तो please इस वीडियो का यहाँ पर लाइक कर देना अपने फ्रेंट के शेयर करना और अगर आप चैनल पर नए तो please चैनल को सबस्क्राइब करना so guys मिलते हैं अब हम अपनी next वीडियो में so thank you so much guys for watching this video and I will see you next time कर दो